नमस्ते दोस्तों आप सब का स्वागत है आपके अपनी चैनल फ्रैंड सी दुनिया में गाइस वीडियो में डिस्कस करेंगे एज़ेडे वसेस के एज़ेडे वसेस के बीचो खिला जाएगा ओमान डीटैन लिक का मैच का इस दोनों टीम का ना हाला इस टूनामेन में बहुत खराएगे एज़ेडे ने भी अपना मैच हारा सबसे बराबात दोनों टीम ने बहुत गंदे तरीके सहारा तो क्या हो सकता है इस मैच में कौन टीम थोड़ा बिटर परफॉर्म कर सकता है कहां पर इंपॉर्टेंस आपको मतलब कौन से पार्ट में बॉलर या बैट्समें क कौन बिटर परफॉर्म कर रहा है दोनों टीम से मैं डिसक्स करूंगा एंड अध में मिलेगा कैप्टेंवाइस के चॉइस प्लियर्स के पास्ट रिकॉर्ड भी मिलेंगे मिलेंगे करेंट स्टैट्स अनलाइसिस तो पूरा वीडियो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ए टेलिग्रम का लिंक मिलेगा अगर नियू हो तो जॉइन हो जाओ लिंक से और सर्ज भी कर सकते हो क्यारफुली करना एधरेट लगा के टीम से फटा फटा आता हो इनलाइसिस में लाइक करके स्टार्ट रखना ताकि जो मोटिवेशन है वो हाई रहे और चादस से चादा मै होगा ग्यारा बजी यह रात को मैच स्टार्ट होगा और इसके बाद जो हम लोग के लिए मैच होगा वोगा असांप्टी तो इन्टी थी थी असांप्टी डूनिया चैनल टेलिग्रम जो है उससे उस पे जॉइन हो जाना अगर आपको फाइनल अपडेट चाहिए फूचर में 90-110 average score fresh track रहेगा देखो fresh track in the sense मैं बता रहा हूँ अलमिडिट यह होगा कितना नंबर मैच गाइस यह मुझे एट मैच होगा ठीक है एट सौरी नाइन्थ मैच होगा अब तक तो पीच मेरे सबसे fresh लग रहा है बहुत खराब नहीं लग रहा है कि ranks turn हो रहा है वगरा बहुत जाधा turn हुआ है या फिर guys ball रुक के आ रहा है ऐसा नहीं हो रहा है पीच स्टिल अच्छा behave कर रहा है अब शुरू के 10-12 match तो I think better होना चाहिए in the sense of अच्छे batting के लिए ठीक है टॉप batsman oman d20 में कौन निकल गाता है के एस डेवल्यू अमीर कलीम साथ मैच में 45 एवरेज 200 अच्छा तरन यह oman d20 का record है देखो अमीर कलीम oman d20 में अच्छा कहला था with bat with ball दोनों में अच्छा कहला था तो यह default captain है हमारे लिए जिशन सिद्धी के अगर खेलते हैं फिलाल last match में भी सबसे ज़्यादा रन बना है क्यों important है पास्टी को समझ रहे हो ना आप अकमल second best scorer थे उस series में और इस time पे भी I think इस team के लिए गई second best player है guys राह वाकर का ज्यादा रन था नहीं छे मैच में बिर्यासी रन अजगर का कुछ ऐसा वसीम का बहुत ही कम टॉप बॉलर्स Oman D20 में कौन थे एम रजा था और इस tournament में भी मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा इस team से एम रजा को बॉलिंग करते हैं अमिर कलीम सात मैच में नहीं थे एहां पर भी अच्छा खेल रहा है दोनों मैच में रुखे निकाले है ए धिमान का पाच मैच में आट विकेट ये बंदा भी दोनों मैच में रुखे निकाला है एक विकेटी करें दानिश का छे मैच और आर सतर अगर खेलते हैं तो guys dead balling क कंडिशन में इनके ओवस कर सकते हैं दानिश धिमान इनके ओवस कर सकते हैं ध्यान देना इस एड़े से इम्रान मुहमत का सबसे ज्यादा हुए था लास्ट मैच में ये complete flop थे जंदा शाहिद इंगनोर करें बट आप ट्राइब कर सकते हो खलीत का पाच मैच में चार था ज सबसे ज्यादा इंपॉर्टिन होते हैं मैच उसमें और हां दोनों टिम का पैटिंग तो मुझे ज्यादा कुछ खास लग नहीं रहे तो विकेट तो दोना एंट से गिरेंगे के सब्सक्राइब थोड़ा सा बिटर है कॉंपेटिव इनका उपनें रिजन है अमिर कली में इ करेंगे अगर कोशिश करेगा कि अच्छा कंट्रोल से बॉलिंग करते हुए और साधी साथ में या फिर गाइस वो जो मिलोवर्स की जो सेकेंड पोर्शन होता है ना पहला पाच नहीं दूसरा पाच होता है उस पोर्शन में अकसर बॉलिंग कराता है तो बहुत ही क्रूश मुझजाई राजा पावर पॉर्टी में एक अवर एक वर डेथ में सबसे इंक इंप से प्रमुक बॉलक बॉलर है मुझाई राजा है मेरे साथ सअने । और अमीर कलीम ठीक है अमीर कलीम भी एक अच्छा ऑप्शन है फिर साहीद अमीर अली यह तीन प्रमूग बैट बॉलर होंगे और बैट्स में प्रमूग होगा अमीर कलीम और दानिश थोड़ा हीटिंग कराएगा कुट्टी राजा ज्यादा बैटिंग दो इनके पास भी ज्यादा अच्छा नहीं है और यहीं पर कुश्चन आता है कि यह जो बंद है ना आर सतर अगर खेलता है तो आपको डेट करते हो दिखेगा सौला मैच में चोट्तर बर में तेरा हुए कि डिफॉल्ट हो जाएगा उस कंडिशन में स्पिशली बॉल फॉस्ट बाकी गैस अ जाइद अमीर अली का कुछ बैटिंग से परफॉमेंस है और कुछ ओवर्स डाल है बट यह भी विकेट टेकल लग नहीं रहा है इस एटे से अगर ध्यान से देखोगे तो इनका बैटिंग में बहुत कुछ डिपेंड करेंगा अर्सलियन बशीर जिन्होंने लास्ट मैच म बहुत अच्छा हीटिंग कराया था अक्मल शायजात हीटनिस है बाकी इनका भी बैटिंग अटेक अच्छा नहीं है और इंपोर्टन बात है यह जो बालिंग यूज किया था लास्ट मैच में इन्होंने गए छे बालिंग उप्शन या फिर साथ बालिंग उप्शन अगर यूज होता है तो मुश्किल होगा आपको रखना टीम में खली द्रेशित आइडिली बॉल फर्स कराएगा तो डेथ कराएगा बहुत इंपॉर्टन हो जाएंगे इम्रान मुहमद यह तो लास्ट मेंच में दोनों वर अपने शायद मुश्विल पावर प्ले में डाल दिय है मैंने उपर बैटिंग से भी रिकॉर्ड बताया था आपको उपनिंग बॉलिंग इम्रान वासीम जसीम जसीम लाही के रशीद और इम्राइन आपको डेथ में भी करते हैं लास्ट में इम्रान ने नहीं डाला था बट यह बंदा भी डेथ डाल सकता है अब अगर मैं सब्सक्राइब सकता है इस मैच में बाकी अर्सलान बशीर हो जाएंगे आपके लिए निचे से अगर कोई इम्पोर्टेंट मुझे लग रहा है राव वाकर 14 मैच में केबली पांच है मुदसर का 16 मैच में 13 अगर आते तो हम लोग ट्राइब करेंगे वसीम का 20 मैच में खलीद रशीद 13 मैच में 20 सुट है इनको भी बैक कर सकते हम लोग कैप्टेंट चॉइस में अमीर कलीम अमीक लिग दिया माफी चाहता हूं डिफॉल्ट है मेरे सबसे यहां पर कोई कोई कोश्चन होका नहीं है समिरली डिसेंट है अपर बैटिंग क्यों नीचे करा रहा है पता नहीं है आइडिली उपेनिंग शुरू में करना चाहिए अर्सिलान बशीर बैटिंग भी करा सकता है और गाइस पॉइंस दे सकते हैं आपको बिसिकली बैटिंग के साथ तो इन दोनों से किसी एक को है समिरली एजा बॉलर और यह बन्दा बॉलर और यह बन्दा बॉ ओडिट इस पीम पर अगर बॉलर कोई एड होता है तो सबसे पहला इंका ब्ला ऐड करा कर सकते हो यह रही का मेरा फिलाल प्डेट में इस चानल के लिए यह थैने वाला हूं तो यह भी टेलीग में चैनल बेने वाला ओं तो डेलीयम जान में वीडियो पिशंद आया तो ल